हे दोस्तों स्वागत आप सबका मैं हूँ रहा और एक डिजितल मार्केटिंग एक्सपर्ट, मोटिवेशनल स्पिकर, फाउंडर और वॉक्समेटर स्लिशन डॉट कॉम आज की इस वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ गूगल आनलेटिक्स के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको गूगल आनलेटिक्स के बारे में कम्प्लीट जानकारी देने वाला हूँ अगर आप एक बिगनर है, आपका एक वापसाइट है, ब्लॉग है या फिर आपका एक यूट्यूब चैनल है और अगर आप गूगल आनलेटिक्स के बारे में जानना चाते हैं, कम्प्लीट इन्फोर्मेशन जानना चाते हैं तो इस वीडियो का अंतर जरूर देखेगा और आप इसका use आप उनी website, blog और YouTube channel के लिए कैसे कर सकते हैं साथी साथ मैं आपको बताऊंगा कि आप Google Analytics का course कहां से कर सकते हैं इसका fees कितना होता है और आप इसको कैसे best तरीके से आप उनी website, blog या YouTube channel के लिए use कर सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो का अंतर जरूर देखेगा और अगर आपको ऐसे वीडियो लगतार देखने हैं अगर आपको digital marketing सीखनी है, motivational वीडियो देखने हैं, business related वीडियो लगतार देखने हैं motivational वीडियो देखते रहें और अपने business को grow करते रहें तो चलिए दोस्तों हम Google Analytics के बारे में थोड़ी सी विस्तार सी दानकारी हासिल कर लेते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं Google Analytics क्या होता है दोस्तों Google Analytics एक Google का ही एक product होता है जिसको आप free में use कर सकते हैं अपनी website, अपना blog और अपने YouTube channel का traffic के बारे में information जानने के लिए Google का ये product आपको जो आपकी website है, आपका blog है या आपका YouTube channel अगर आप manage कर रहे हैं तो उसके उपर कैसे traffic आ रहे हैं, कहां से traffic आ रहे हैं, कौन-कौन से visitors आपकी website आपके blog पे विजिट कर रहे हैं, और कहां से विजिट कर रहे हैं, और किस device का use कर रहे हैं ये सारी information आपको ये जो tool है, वो provide कर वाता है आपकी website, blog ये YouTube channel के बारे में और आपको जो है, आपके traffic की पूरी report, customized report आपको provide कर वाता है दोस्तों, दूसरा point है, how to use Google Analytics दूस्तों, Google Analytics का use आप कैसे कर सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले आप Google Analytics का अगर आप free में use करना चाते हैं तो सबसे पहले आपको वहाँ पे आपकी website, आपको register करनी पड़ेगी आपको जो है, आपकी website का access, Google Analytics tool को आपको देना पड़ेगा उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले Google Analytics tool में आपको एक अपना account create करना है account create करने के लिए, आपके पास जो भी Gmail है, जिसमें Gmail का आप use कर रहे हैं और उस Gmail चाते हैं, आप अपना account बनाना चाते हैं, उस Gmail चे आप सबसे पहले sign up कर लीजे उसके बाद जो भी आपकी website है, blog है या YouTube channel है, उसका आप URL यहाँ पे submit कर लीजे URL सब्मिट करने के बाद आपको एक verification code मिलता है, जो Google Analytics आपको send करता है आपकी website का access लेने के लिए, आपके traffic report आप तक पहुंचाने के लिए उसके बाद आपको code मिल रहा है, उसको verify करना है, आपकी website में उस code को add करना है और add करके आपको verify कर देना है, जिससे आप उसके बाद Google Analytics टूल का use जो है आपके website का data जाने के लिए आप कर सकते हैं तीसरा point है, futures of Google Analytics दोस्तों कौन से ऐसे futures है जिनका use का आप अपने website या blog के लिए कर सकते हैं और अपनी website traffic report आप जान सकते हैं यहाँ पे 5 main जो tools हैं, उनका use आप कर सकते हैं अपनी website के बारे में जानने के लिए सबसे पहला tool जो होता है, वो होता है traffic reports traffic report tools की मदद से आपकी website पे जो भी traffic आ रहा है जहां से भी आ रहा है, कैसे आ रहा है, कैसे नहीं आ रहा यह सारी information आप इस tool की मदद से ले सकते हैं यह tool एकदम free होता है, इसका कोई आपको payment नहीं करना होता है दूसरा tool यहाँ पे है, वो है conversion tracking Conversion tracking में आप यह सारी information ले सकते हैं कि कितने लोग आपकी website पे विजिट कर रहे हैं keyword referral की मदद से आप यह सारी information ले सकते हैं कि कितने keywords की मदद से लोग आपकी website पे विजिट कर रहे हैं या कितने जो है, कितने जो है top keywords है आपकी website पे जिससे सबसे ज्यादा traffic आपकी website पे आ रहा है चोथा जो tool है, वो है third party referral इस tool की मदद से आप ये सारे information ले सकते हैं कि कितनी third party websites आपकी website पे traffic भेज रही है या कितनी websites की मदद से आपकी website पे traffic आ रहा है पांच वाज जो tool है वो है custom dashboard, custom dashboard एक ऐसा tool है जिसमें जो भी आपको reports मिलती है गूगल analytics की वो उसको आप customize कर सकते हैं और customize करके आप download करके अपने पास रख सकते हैं तो ये कुछ five features हैं जिनका use आप अपनी website के लिए कर सकते हैं और ये tools जो है बिलकुल free होते हैं इसका आपको कोई payment नहीं करना होता है Google Analytics को और ये बहुत अच्छे और best features हैं आपकी website के लिए तो इनका use आपको जरूर करना चाहिए चौता point है why should use Google Analytics आपको Google Analytics का use क्यों करना चाहिए सबसे पहले तो आप ये जान ली जी कि Google Analytics का जो tool है वो एकदम free होता है तो सबसे पहला use तो ये होता है कि ये एकदम free होता है उसके बाद होता है automatic data collection आप इस tool की मतल से automatic data collection कर सकते हैं जो भी आपकी site का data है traffic data है वो आप automatically collect कर सकते हैं इसमें आपको कुछ भी customize या manually करके आपको data collect नहीं करना होता है आप automatically आप जो भी reports हैं आपकी वो download कर सकते हैं तीसरा है to understand bounce rate यानि कि जो भी आपकी audience है वो कितने देर आपकी pages पर visit कर रही है कौन से page वो सबसे ज़दा read कर रहे हैं और कौन से page वो सबसे ज़दा read नहीं कर रहे हैं और कितनी देर आपकी site पर वो लोग time spend कर रहे हैं यह site open करते हैं वापस close कर रहे हैं यह आप सारी information यान की bounce rate आप यहां से इस tool की मदद से आप आसानी से जान सकते हैं चोता इसका जो use है वो है to know your audience information आप इस tool की मदद से आप जो भी आपकी audience है आपकी website पर audience विजट करें उसकी complete information आप ले सकते हैं लाईक उनकी age आप जान सकते हैं उनका gender आप जान सकते हैं कौनसे mobile laptop या फिर किस सी से या किस device से उन्होंने विजट किया था आपकी website पर वो सारी information आप ले सकते हैं उनकी location क्या है, कौन सी location से वो visit करें, यह सारी information आप इस tool की मदद से ले सकते हैं, आजवा इसका use app वो है to understand your audience behavior, यानि कि आपकी जो audience आपकी website पे जितने भी लोग visit करें, उनका behavior कैसा है उनका reaction कैसा है, आपकी website पे visit करने के बाद, साथवा जो use app वो है to understand your good or bad pages, यानि कि आपकी website पे कौन से अच्छे pages हैं, जो सबसे ज़्यदा rank करें, जिन पर सबसे ज़्यदा content read किया जा रहा है, आठवा जो use app to understand your mobile audience, इस tool की मदद से आप ये भी information ले सकते हैं कि कि कितने ज़्यादा लोग आपकी website जो है, आपका blog है, उस पे सबसे ज़्यदा audience मोबाइल से विजिट कर रहे हैं laptop या फिर desktop से विजिट कर रहे हैं आच्वा point है, benefits of Google Analytics, यानि कि Google Analytics के कौन कौन से benefits हैं जो आपको मिलते हैं इस tool को use करने के बाद, Google Analytics के बहुत सारे benefits हैं, इसके अगर मैं बोली तो एक unlimited benefits है जिनका समाल आप कर सकते हैं लेकिन इसके कुछ most और best benefits है, सबसे पहला जो benefit है इसका, वो है आपको एक लिया report मिलती है, आपके website के traffic के बारे में, तूसरा benefit मिलता है determine your best locations यानि कि आपकी जो website पे location से जबसे ज़्यादा लोग विजिट कर रहे हैं, उसके बारे में भी आप आसानी से जान सकते हैं, तीसरा benefit है वो है what people searching about you, कौन से लोग हैं जो आपके business या आपकी website के बारे में search कर रहे हैं, वो सारी reports आप इस tool की मदद से देख सकते हैं तो ये भी एक बहुत बड़ा benefit है आपकी audience को समझने के लिए आपके business के लिए जो चौता benefit है, वो है most pages आपकी website पे कौन से best pages हैं जो best तरीके से perform कर रहे हैं या जिन पर सबसे ज़्यादा audience आ रही है या सबसे ज़्यादा keyword वही rank कर रहे है पाचवा benefit है find your best content आप इसकी मदद से ये भी जान सकते हैं कि आपका best content कौन से pages पे सबसे ज़्यादा लोग visit कर रहे हैं और कौन सा content है जो सबसे ज़्यादा लोग read कर रहे हैं छटा benefit है find your worst pages आप ये भी जान सकते हैं कि कौन से pages हैं जो आपके सबसे गंदी तरीके से और सबसे बेकार तरीके से perform कर साथों benefit है use data for SEO आप इस टूल की मदद से जो भी आपको data मिलता है जो भी आपको reporting data मिलता है audience data मिलता है, keyword data मिलता है keyword data मिलता है, pages data मिलता है उनका use कहीं ना कहीं आप अपनी website का SEO करने के लिए कर सकते हैं ये आपके लिए बहुत ही मददकार साबित होने वाला ये जो data है इस data का use करके आप अपनी website को और भी अच्छी तरीके से Google में rank करवा सकते हैं और अपने business को आप grow कर सकते हैं आत्वा जो benefit है use data for target your audience इस data का use आप जो Google Analytics का data जो आपको मिलता है उसका use आप अपनी audience को target करने भी भी कर सकते हैं आपके audience के बारे में आपको बहुत सारे information आपके आपको ये भी जानने का मोगा मिलता है कि कौन सी audience है आपके pages पे visit कर रही है कहां से visit कर रही है किस mobile का use कर रही है बहुत सारी locations का use कर रही है कहां से आपको जो है audience सबसे ज़्यदा आपकी website प्यार है तो next time अगर आपको कोई campaign रन करना है SEO करना है आपको कोई service sale करनी है business बढ़ाना है तो इस data का use आप अपने business को grow करने भी कर सकते है अपनी audience को target करने में भी कर सकते है छटा point है Google Analytics course सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि दो तरीके से आप Google Analytics का course कर सकते है पहला free और दूसरा paid कर सकते है अगर आपको free में ये course करना है तो Google Analytics की जो official website है Google Analytics Academy उसपे आप विजिट कर सकते है और यहां से जो भी आपको course करना है Google Analytics के बारे में आपको जाना है tutorials आपको देखना है information आपको read करनी है वो सारी detail आप यहां से ले सकते है और Google Analytics का जो है complete course आप यहां से कर सकते है और इस tool को जो आप आसनी से understand कर सकते है उसके बाद अगर आपको paid course करना है तो आप किसी भी digital marketing institute या academy में आप विजिट कर सकते है और वहाँ से भी आप इसका course कर सकते है उसके बाद हम बात करते हैं fees and course time की दोस्तों fees जो है आप Google Analytics की अगर आप free में करना चाहते हैं तो आप Google Analytics की academy पे विजिट कर सकते हैं यहाँ पे आपको कोई fees या payment नहीं करना पड़ता है अगर आपको paid करना है तो आप किसी भी institute में कर सकते हैं या coaching institute में जाके भी आप वहाँ से कर सकते हैं इसका fees आप जिस भी state में रहते हैं अगर आप किसी इस्टिट्यूट में जा रहे हैं तो इस इस्टिट्यूट का एक time होता है उसी time के according आप जो है यह course complete कर सकते हैं तो दोस्तों यह था आज का वीडियो Google Analytics के बारे में अगर आप एक beginner तो उम्मीद करता हूँ आपको यह video अच्छा लगा होगा और आपको मैंने जो भी Google Analytics के बारे में information दी है वो आप समझ पाएंगे अगर आपका कोई सवाल है या फिर आपको कोई और doubt है आप पूछना चाते हैं मुझसे तो आप comment box में नीचे आप मुझे comments कर सकते हैं और आपको नया वीडियो किस topic पे चाहिए आप वो भी मुझे comment में लिखके बता सकते हैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजेगा तो प्लीज अगर आप चाहें तो मेरा वीडियो आप अपने WhatsApp ग्रूफ या Facebook पे आप शेयर जरूर कर दीजेगा दोस्तों अगर आप एक student entrepreneur है या फिर आप अपना खुद का business से start करना चाहते हैं आप एक businessman है और आप digital marketing services यूज करना चाहते हैं आप works financialization को अभी contact करें यहां से हम आपको all to digital marketing services प्रोवाइड करवाते हैं जिसमें आपको website designing, website development, SEO, SMM, PPC, email marketing, WhatsApp marketing, YouTube marketing जैसी all to digital marketing services हम आपको बहुत ही कम पैसों में प्रोवाइड करते हैं मेरे साथ मिलके आप अपनी services, मेरे साथ मिलके आप digital marketing services यूज करें guarantee देता हूँ दोस्तों मैं आपके साथ आपके business को ग्रोव करने में आपकी पूरी मदद करूँगा और कम से कम पैसों में आपको all to digital marketing services प्रोवाइड करूँगा तो दोस्तों अगर आपको भी business करना है, businessman बनना चाहते हैं तो works financialization का भी contact करिए और यहां से आप digital marketing services लेना start करिए अपने business को ग्रोव करना start करिए तो दोस्तों वीडियो लगातार देखने के लिए channel subscribe करने के लिए और मेरे साथ लगातार बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए information के साथ अब तरके लमस्कार दोस्तों जाहें